Hello my dear students. Today we are going to learn English 1 Unit 3 Chapter 1 One Little Kitten. आज हम क्या सीखेंगे? सब्जेक्ट English 1 उसमें थर्ड यूनिट थर्ड यूनिट का first chapter One Little Kitten. So my dear students, in this poem how many kinds of creatures? Total 15 kinds of creatures in this poem. Okay, ये पोएम में टोटल कितने क्रिएचर्स है? 15 है। कौन कौन से है वो? Kittens, cats, butterflies, rats, fish, lizards, bees, elephants, donkeys, alligators, ये सारे क्रिएचर्स ये पोएम में है। So students, listen and enjoy this poem. First, one little kitten, one little kitten, एक छोटा बिल्ली का बच्चा। टू बिग कैट्स मीन्स दो बड़े बिल्ली, टू बिग कैट्स यानी दो बड़ी बिल्ली। थ्री बेबी बटरफ्लाइज यानी थ्री यानी तीन बेबी बटरफ्लाइज मीन्स बटरफ्लाइज के बच्चे। ओके, नेक्स्ट है four big rats, four big rats यानी चार बड़े चूहे, चार बड़े चूहे। Five fat fishes, five fat fishes, five यानी पाँच, फैट यानी मोटी, मोटी मछलियाँ, फिशेस यानी मछलियाँ, तो फाइव मोटी मछलियाँ, five fat fishes. Next, six sad seals, six sad seals, six sad seals, six यानी छः, सैड मीन्स उदास, सील, सील मीन्स वो एक मछली आई है, सील मछलियाँ। ओके, तो छः उदास सील मछलियाँ। Seven silly seagulls, seven silly seagulls, seven यानी सात, सिली, सिली यानी ना समझ, जो एकदम छोटे होते हैं जिसको समझ मीन्स समझ कम होती है उसको बोलते हैं ना समझ। तो ना समझ सिली सीगल्स, सीगल्स यानी दरियाई चिड़िया, समुद्री चिड़िया यानी दरियाई चिड़िया। तो सेवन सात ना समझ दरियाई यानी समुद्री चिड़िया।
Eight happy eels, eight happy eels, eight यानी आठ, हैप्पी यानी खुश, इल्स तो इल्स यानी इल मछलियाँ, इल्स यानी वो भी एक मछलियाँ है, इल मछलियाँ। Then nine nervous lizards, nine nervous lizards, nine means no, nine means no, nervous, nervous यानी भयभीत होना, डरना, डरावनी लिजार्ड्स, लिजार्ड पता है लिजार्ड किसको बोलते हैं? छिपकलियाँ, मीन्स वो डरी हुई है, भयभीत है, तो ऐसी नो डरी हुई भयभीत छिपकलियाँ। Ten brave bees, ten brave bees, ten यानी दस, ब्रेव, ब्रेव का मीनिंग होता है बहादुर, ब्रेव मीन्स बहादुर, बीज, बीज यानी मधुमक्खियाँ, तो दस बहादुर मधुमक्खियाँ। And next eleven smelly elephants, eleven smelly elephants, eleven यानी ग्यारह, स्मेली जो गंदी स्मेल आती है जिसको गंध बोलते हैं, मीन्स गंध, एलिफेंट्स, एलिफेंट तो पता ही है आपको, तो बारह सॉरी ग्यारह smelly elephants. Next twelve fat fleas, twelve fat fleas, twelve यानी बारह, फैट यानी मोटे, फ्लीस, फ्लीस यानी पिस्सू, चाचड़ बोलते हैं जिसको, चाचड़, बारह मोटे फ्लीस यानी चाचड़। Then thirteen alligators, thirteen alligators, thirteen यानी तेरह, एलिगेटर्स मगर। फोर्टीन वेल्स, फोर्टीन यानी चौदह, वेल्स, वेल मछलियाँ, वेल नाम की जो मछलियाँ है वो वेल्स। फिफ्टीन डोंकीज, डोंकीज कितने हैं? Fifteen donkeys with fifteen tails, fifteen donkeys with fifteen tails यानी पंद्रह डोंकीज है वो भी पंद्रह टेल्स के साथ, टेल्स यानी पूछे, जो उसकी पूंछ होती है ना वो, तो पंद्रह डोंकीज विथ पंद्रह tails. Are you understood? Yes और नो? यस। तो ये मीन्स ये पूरी पोएम में कितने क्रिएचर्स है total? Fifteen. Yes. One little kitten, two big cats, three baby butterflies, four big rats, five fat fishes, six sad seals, seven silly seagulls, eight happy eels, nine nervous lizard, the brave bees, sorry ten brave bees, Elephant smelly eleven smelly elephants, twelve fat fleas, thirteen alligators, fourteen whales, fifteen donkeys with fifteen tails. Are you understood? One kitten एक बिल्ली का बच्चा, टू बिग कैट्स यानी दो बड़ी बिल्ली, थ्री बेबी बटरफ्लाइज, थ्री तीन कौन है? बटरफ्लाइज यानी तितलियाँ के बच्चे, फोर बिग रैट्स यानी चार बड़े चूहे, फाइव फैट फिशेस यानी पाँच मोटी मछलियाँ, सिक्स सैड सील्स यानी छः उदास सील मछलियाँ, सेवन सिली सीगल्स यानी सात नासमझ समुद्री यानी दरियाई चिड़िया, एट हैप्पी एल्स आठ हैप्पी यानी खुश रहने वाली इल इल मछलियाँ, नाइन नर्वस लिजार्ड्स यानी नाइन डरी हुई या तो भयभीत छिपकलियाँ, टेन ब्रेव बीज यानी दस बहादुर मधुमक्खियाँ, इलेवन स्मेली एलिफेंट्स यानी ग्यारह स्मेली जो गंध आती है वैसे एलिफेंट्स है, ट्वेल्व फैट फ्लीज यानी बारह मोटे चाचड़, फ्लीज यानी पिस्सू जो इसको पिस्सू भी बोलते हैं और चाचड़, थर्टीन एलिगेटर्स यानी तेरह मगर है, फोर्टीन वेल्स यानी फोर्टीन या चौदह वेल्स नाम की वेल नाम की मछलियाँ है, फिफ्टीन डोंकीज यानी पंद्रह कौन है? डोंकीज है विथ फिफ्टीन टेल्स, पंद्रह डोंकी है और वो भी पंद्रह टेल्स के साथ, पंद्रह उसकी पूछे भी है। ओके, आर you understood? और ये पोएम किसने लिखी है? देखो यहाँ पे उसका नेम भी लिखा है, केर, कैरोलिन ग्राम। किसने लिखी है ये poem? Caroline Graham. Now new words, new words. First cat, first cat. Cat means a small animal related to tigers and lions and that is often kept as a pet. Means cat वो क्या है? एक छोटा एनिमल है, वो किसके जैसा है? Related to tiger and lion जैसा ही है। ओके, सेकंड है फैट। फैट यानी मोटा, फैट मीन्स जो मोटा होता है। Having a lot of extra flesh on the body, body में एक्स्ट्रा फ्लैश हो जाता है तो वो कैसा बन जाता है? फैट। इसमें देखो इसके बाजू में वो फैटी दिखाई दे रहा है, एक फैट मैन है। यस, ये फैट मैन देखो है ना, तो ये Fat. Okay, next rat. Rat means a small animal similar to a mouse. Rat क्या है? एक छोटा एनिमल है माउस जैसा। Okay, then sad, S A D sad. Sad means feeling of unhappiness. जो खुश नहीं होता है, जो उदास होता है, उसको बोलेंगे sad. Okay, next T E N ten. Ten ten means a number that comes after nine. Ten एक नंबर है जो नाइन के बाद आता है एंड बिफोर एनिमल और इलेवन के पहले आता है। Okay, are you understood? First है cat, fat, rat, sad, ten. Okay, next let's read. A fat cat saw a rat means a fat यानी मोटी, कैट बिल्ली, सो अ रेट किसको देखा उसने? रेट को देखा। Okay, are you understood? So my dear students, next activity we have to do in next lecture. Okay, means question answers है और जो भी टेक्स्ट बुक एक्सरसाइजेस है वो हम कब करेंगे? नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Okay, thank you.